दुबे, तुम मेरी कुर्सी पे।
Boss, don't be cross.
Dubey.
Boss move जो करता है उसे ही बॉस कहते हैं।
सही है बॉस।
Fanfight है बॉस।
सही टीम चुनो और बड़ा जीतो। Only on Fanfight dot com. Boss move करो।
Madhya Pradesh में कांग्रेस की सरकार है, सरकार के मुखिया हैं कमलनाथ। लेकिन पिछले दिनों खबर आई कि सरकार को समर्थन दे रहे नौ विधायक नाराज हैं, इनके बीजेपी के संपर्क में होने की खबर आई। इसके बाद बीजेपी कांग्रेस के बीच जुबानी जंग देखने को मिली। फिर कांग्रेस नेता आपस में ही एक दूसरे को घेरने लगे। यहां तक कि अब कमलनाथ सरकार के मंत्री ने ही दिग्विजय सिंह पर तंज कस डाला है, नाम लिए बिना मौज ले ली। वन मंत्री उमंग सिंघार ने ट्वीट करते हुए लिखा, माननीय कमलनाथ जी की सरकार पूर्ण रूप से सुरक्षित है, यह राज्यसभा में जाने की लड़ाई है, बाकी आप सब समझदार हैं। ट्वीट में सिंघार ने आंख मारते और जीभ बाहर निकलती हुई कई तीन इमोजी पोस्ट की। वन मंत्री उमंग सिंघार पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के धुर विरोधी माने जाते हैं। दिग्विजय अक्सर उनके निशाने पर रहते हैं। पहले भी वे दिग्विजय पर कई बड़े और गंभीर आरोप लगाकर सुर्खियों में आते रहे हैं। उन्होंने आरोप लगाया था कि दिग्विजय सिंह पर्दे के पीछे से सरकार को चला रहे हैं और वे सीएम कमलनाथ के काम में दखल देते हैं। आप पूछेंगे कि दिग्विजय के पीछे हाथ पैर धोकर पीछे पड़े उनके उमंग सिंघार आखिर हैं कौन? तो वे Madhya Pradesh में कांग्रेस के बड़े आदिवासी नेताओं में से एक हैं। धार जिले की गंधवानी सीट से विधायक हैं। लगातार तीसरी बार गंधवानी सीट से जीते हैं। उनका नाम Madhya Pradesh Congress का अध्यक्ष बनने की रेस में भी था। इंडिया टुडे के पत्रकार छोटू शास्त्री ने बताया कि उमंग सिंघार किसी भी खेमे में नहीं है। वे राहुल गांधी के करीबी कहे जाते हैं, झारखंड के प्रभारी भी हैं। हाल ही में कांग्रेस और झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ मिलकर झारखंड विधानसभा चुनाव जीतने में उनकी बड़ी भूमिका रही। इस जीत ने सिंघार का कद बढ़ाया है। उमंग सिंघार की चाची जमुना देवी भी दिग्विजय सिंह की की विरोधी खेमे में रही हैं। जमुना देवी सूबे की डिप्टी सीएम रहने के साथ ही नेता प्रतिपक्ष भी रही हैं। वे दिग्विजय सिंह के मुख्यमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल में डिप्टी सीएम रही। बाद में जब कांग्रेस के हाथ से सत्ता गई तो जमुना देवी को नेता प्रतिपक्ष बनाया गया था। ऐसे में शुरुआत से ही उमंग सिंघार का रुख भी दिग्विजय सिंह के खिलाफ रहा है। जानकारों का कहना है कि दिग्विजय के खिलाफ ज्योतिरादित्य सिंधिया ने उमंग सिंघार का सहारा लिया था। अब आप ये भी जरूर जानना चाहेंगे कि राज्यसभा का क्या चक्कर है भाई। Madhya Pradesh में राज्यसभा की तीन सीटें इस साल खाली हो रही हैं। दिग्विजय सिंह, प्रभात झा और सत्यनारायण जटिया का राज्यसभा कार्यकाल पूरा हो रहा है। अभी तीन में से दो सीट बीजेपी के पास है। मध्य प्रदेश विधानसभा में इस समय कांग्रेस के पास एक सौ चौदह विधायक हैं। इसके अलावा कमलनाथ सरकार को दो बसपा, एक सपा और चार निर्दलीय विधायकों का समर्थन प्राप्त है। बीजेपी के पास फिलहाल एक सौ सात विधायक हैं। इनके आधार पर कांग्रेस और बीजेपी को एक एक सीट मिलना तय है, लेकिन लड़ाई तीसरी सीट को लेकर है। कहा जा रहा है कि दिग्विजय अपने लिए सुरक्षित सीट चाहते हैं। ऐसे में वे सरकार पर दबाव बना रहे हैं। देखिए आगे क्या होता है, जो होगा वो भी हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।
कविता कहानी के डेली डोज के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो करें हमारा हैंडल लटक डॉट लल्लन टॉप। अब सुकून के लिए भटक मत, लटक।